नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ganesha astrohelp में। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप और बहुत बहुत स्वागत करता हूं ज्योतिष के इस प्रोग्राम में। इस स्पेशल वीडियो में हम बात करने वाले हैं धनु राशि धनु लग्न वालों के लिए कैसा रहने वाला है आने वाला फरवरी का महीना 2022 का दूसरा महीना फरवरी आपके लिए क्या लेकर आया है। इसमें हम देखेंगे कि भाई आपका कैरियर, जॉब, पढ़ाई लिखाई, प्रेम, शादी, बिजनेस, फेम और हर जो है आपका हेल्थ, स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म, सारे जो जीवन के क्षेत्र हैं उन पर नज़र डालेंगे। सारे ग्रह किस भाव में है, किस राशि में है, उनकी दृष्टियां क्या कहती हैं, हम अपनी तरफ से क्या कर सकते हैं। तो आ जाते हैं सबसे पहले आपकी कुंडली पर। आपकी कुंडली मतलब फिलहाल जो ग्रह आपकी कुंडली के अनुसार किस भाव में किस राशि में चल रहे हैं। तो धनु को जैसे ही हम देखते हैं तो लग्न में मतलब पहले ही भाव में धनु राशि में ही मंगल और शनि गोचर कर रहे हैं आपके। शुक्र मंगल का योग बना हुआ है प्रथम भाव में। द्वितीय भाव में बुध और शनि का योग है। तृतीय भाव में गुरु और सूर्य का योग बनेगा तेरह तारीख के बाद से फरवरी में। चौथा पांचवा भाव खाली है। षष्ठ भाव में, छठे भाव में, सिक्स्थ हाउस में राहु गोचर कर रहे हैं वृषभ में। सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारह, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh आपका खाली है, एम्प्टी है। और ट्वेल्थ में, बारहवें भाव में आपके केतु गोचर कर रहे हैं कालपुरुष की आठवीं राशि वृश्चिक में। तो ये रही ग्रहों की स्थिति। सारे ग्रह राहु केतु के बीच में है कहीं ना कहीं, तो इसको आप कह सकते हैं कि आंशिक काल सर्प योग है एक तरह से, क्योंकि चंद्रमा तो बाहर जाएंगे ही, पर जब चंद्रमा अंदर होंगे तो काल सर्प योग रहेगा किसी हद तक। डरने की खास बात नहीं है कि ये काल सर्प योग उतना स्ट्रांग नहीं है, क्योंकि बीच के दो भाव खाली हैं। वो जब माना जाता है जब उनके बीच में सारे भाव मतलब ग्रह इस तरह से आ जाएं, हर एक में कोई ना कोई ग्रह हो, तब तब हम उसको कह सकते हैं कि हाँ भाई ये जो काल सर्प योग है वो काफ़ी स्ट्रांग है। तो उतना नहीं है, पर हाँ हल्का सा काल सर्प योग बन रहा है यहाँ पर। इसके बाद देखिए आते हैं हम ग्रह कर क्या रहे हैं। लग्न में ही बैठे मंगल और शुक्र क्या करेंगे। देखिए मंगल शुक्र का योग प्रेम योग बोलते हैं, मतलब प्रेम योग मतलब प्रेम विवाह का योग बनता है, आकर्षण को बढ़ाता है स्त्री और पुरुष में, और ये पैशन को बढ़ाता है लाइफ में, कामनाओं को बढ़ाता है। आप बहुत कुछ करना चाहते हो, नेम फेम आपको दे सकता है, पर कई बार ये जो फेम होता है गलत चीज से भी हो सकता है। कई बार ये जो आकर्षण है वो आपको मर्यादा से थोड़ा हटा भी सकता है, पहली बात। दूसरा बात, लग्न में अगर मंगल आते हैं तो कहीं ना कहीं विवाह की जो लाइफ होती है उसमें खटपट भी रहती है, आपस में बनने में दिक्कत आती है। आकर्षण तो होता है, पर जब लोग आपस में पास आते हैं तो क्या होता है, एक दूसरे से विचार नहीं मिलते हैं, ईगो का इशू आ जाता है, गुस्सा बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, या तो आप में बढ़ सकता है या फिर आपके पार्टनर में, आपकी प्रेयसी, आपकी प्रेमिका या फिर आपके पति, प्रेमी, जीवन साथी, उनके अंदर भी किसी में या फिर दोनों में भी बढ़ सकता है, डिपेंडिंग अपॉन जो आपका चार्ट है उसके पर। यह जरूर है कि हाँ, गुस्सा, अधैर्यता, जल्दबाजी, ये सब चीजें और ईगो का थोड़ा इशू मंगल यहाँ जरूर लाएंगे। अगर आपकी जन्मपत्री में मंगल बहुत अच्छे हैं तो बात अलग है, अदरवाइज ये रहेगा। अगर आपकी कुंडली में मंगल बहुत ठीक नहीं है और मंगल की दशा भी इस समय इतनी अच्छी नहीं चल रही है, मंगल की दशा अंतर्दशा है, तो फिर बात बढ़ भी सकती है। मंगल यहाँ पर और क्या करेंगे, देखिए बारहवें भाव की और पंचम भाव का स्वामी है, लग्न में आया। बारहवें भाव का स्वामी लग्न में आए तो विदेश घर आ गया, इंपोर्ट एक्सपोर्ट घर आ गया, खर्चा घर आ गया, खर्चा खुद ही आपके पास पहुंच जाएगा, कुछ ना कुछ पैसे का खर्च बना रहेगा। क्रिएटिविटी भी आपके पास आ रही है। अगर आपका कुछ इस तरह का जॉब है जहां आपको आउट ऑफ द बॉक्स सोचना होता है, कुछ परफॉर्म करना होता है, थोड़ा रिस्क लेना होता है, तो उसके लिए ठीक है, पर खर्चा काफ़ी रहने वाला है और लड़ाई झगड़े का थोड़ा सा चांस, क्योंकि मंगल तो भाई कहते हैं ना मंगल करे दंगल, और वो सर पे ही बैठ गया, पहले ही भाव में आ गया। ऊपर से शुक्र, शुक्र वैसे तो सौम्य ग्रह हैं, तो क्रिएटिविटी के लिए अध्यात्म के, अध्यात्म नहीं, आ, रिस्क टेकिंग, स्पेकुलेटिव गेन्स, कुछ इस तरह का काम जहां परफॉर्मेंस करा उसके लिए तो ठीक है, पर आपकी कुंडली में मंगल कौन है? रोग, ऋण, शत्रु। तो स्वास्थ्य का ध्यान रखें, हालांकि आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाएंगे, पर कहीं ना कहीं रोग, ऋण, शत्रु को आप आकर्षित कर सकते हैं, लड़ाई झगड़े की तरफ आप जा सकते हैं। नेटवर्क भी आपका बढ़ेगा, लाभ भी बढ़ेगा, पर खर्चा भी बढ़ेगा। शुक्र का यहां पर आना प्रेम के मामले में कहा जाए तो जो लोग सिंगल हैं उनके लिए अच्छा है, उनकी लाइफ में कोई आ सकता है, अदरवाइज यहां पर थोड़ा सा प्रेम के मामले में थोड़ा ख्याल रखने वाली बात है। मंगल की दृष्टि सप्तम भाव पर, वही बिजनेस के मामले में भी उतार चढ़ाव रहेगा। पार्टनर्स के और आपके बीच में क्रोध आ सकता है, मिसअंडरस्टैंडिंग आ सकती है, जल्दबाजी के कारण चीजें बदल सकती हैं। क्रोध ये नहीं कि आप ही को आए, आपके पार्टनर, चाहे वो बिजनेस पार्टनर हो या स्पाउस हो, किसी भी तरह से रिश्तों में उस चीज़ का ध्यान रखना है। और मंगल की अष्टम पर जो दृष्टि है, लड़ाई झगड़े का थोड़ा सा बढ़ावा ही दे रहा है गोचर में, इन लॉस के साथ खास कर की ये भाव इन लॉस का होता है। और ये भाव जो होता है, जब भी मंगल की इस पे दृष्टि करे तो हमको क्या करना चाहिए, ड्राइविंग वगैरह सेफ करना चाहिए और अपना दूसरों के मान सम्मान का ख्याल रखना चाहिए, जैसे हम अपने मान सम्मान का ख्याल रखते हैं। अधैर्यता या जल्दबाजी में कोई भी निर्णय नहीं लेना चाहिए, अपनी वाणी को डिप्लोमेटिक और मीठा रखने की कोशिश करनी चाहिए। वाणी ऐसा बोलिए मन का आपा खोए, औरों को शीतल करे आपो शीतल होए। कई बार ऐसा होता है कि आपकी गलती नहीं होती है, आप कहते हो कि मैं तो ठीक ही था, सही मूड में था, उसने ऐसा कहा, और मुझसे ऐसा हो गया। तो इसमें आप क्या कह रहे हो? वास्तव में आप कह रहे हो कि आपका मूड, आपकी सारी प्रिपरेशन किसी ने एक चुटकी में ख़राब कर दी, तो आप तो उनके स्लेव हो गए ना एक तरह से। तो ये प्रैक्टिस कि you should be the master, कोई ऐसे नहीं कि थोड़ा सा कुछ कह दे और आप अपना जो आपने एक लिया है कि मैं लड़ाई नहीं करूंगा, झगड़ा नहीं करूंगा, इस तरह नहीं बोलूंगा, और छोटी सी बात में भंग हो जाए। इसका मतलब मन से बड़ा बहरूपी न कोई, पल पल रचता स्वांग निराले, मन के बहकावे में ना आ, मन राह भुलाए भ्रम में ढाले। इसका मतलब मन अभी काफ़ी लाभ, क्रोध, ईर्ष्या, अहंकार इनके ज़्यादा कंट्रोल में है, अभी बुद्धि का उस पर कंट्रोल आया नहीं, आत्मा तो दूर की बात है। जब बुद्धि का कंट्रोल आने लगेगा तो ये लोभ, क्रोध, ईर्ष्या, अहंकार ये आपकी बुद्धि के हल्के से अधीन हो जाएंगे। मतलब अगर आपने निर्णय कर लिया है तो आप गुस्सा आसानी से होंगे नहीं। प्रैक्टिस और वैराग्य जो कृष्णा भी बोलते हैं, उसकी आप आ, समय लगेगा, उसकी प्रैक्टिस कीजिए, उसको गीता को सुनिए, उपनिषदों को सुनिए और अंतर आएगा लाइफ में। ये रेमेडी हमेशा के लिए करनी है। मंगल चूंकि अभी तो गोचर में है, पर रेमेडी हमेशा के लिए करेंगे तभी उसका रिजल्ट आ पाएगा। जब अगली बार मंगल आएंगे तो आप ऑलरेडी रेडी रहेंगे। इसके साथ साथ मंगल के लिए हनुमान जी की पूजा, सुंदरकांड का पाठ, हनुमान जी के जो चरित्र है उसको समझना, जीवन में उतारना, दीपक का दान, दीप दान वगैरह, ये भी अच्छा रहता है। और मीठे का प्रसाद बांटना मंगल के दिन, ये बहुत बढ़िया है। तो मंगल का तो आपका ये रहा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्यों रहा, सबसे पहले इसी को क्यों लिया, क्योंकि लग्न में बन रहा है इसलिए। अगर शुक्र की बात करें तो लाभ तो होगा, बड़े भाई बहन और नेटवर्किंग का कुछ इंपॉर्टेंट रोल आपकी लाइफ में रह सकता है, फीमेल्स का इंपॉर्टेंट रोल रह सकता है। रोग ऋण शत्रु से आपको बचना है, फीमेल की रेस्पेक्ट करनी है। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा, श्री सूक्त का पाठ जरूर करें अगर आपकी शुक्र की दशा चल रही है तो। इसके बाद देखिए शनि और बुध, धन का भाव है, धन का स्वामी वहीं बैठा है, साथ में सप्तम और दसम का स्वामी भी है। मतलब कि अगर आप नौकरी में हैं, अगर आप जॉब में हैं, तो आपके अथक परिश्रम से रिजल्ट आएगा, मेहनत आएगा, धन आएगा। अगर आप बिजनेस में हैं, व्यापार में, तो थोड़ा उतार चढ़ाव रहेगा, पर धन आएगा, इजीली नहीं आएगा व्यापार में। क्यों? क्योंकि दसम का स्वामी अपने से कहां गया, एक दो तीन चार पांच, अपने से पंचम गया, जो कि भाग्य का, लक्ष्मी का भाव है। और सप्तम का स्वामी अपने से एक दो तीन चार पांच छह सात आठ गया, जो कि उतार चढ़ाव का, मेहनत का, ऑब्स्टिकल का भी कहीं ना कहीं भाव है। तो जब बिजनेस की बात आएगी तो थोड़ा मेहनत ज्यादा होगी, और जब अगर आप जॉब वगैरह में हैं तो आपके लिए अच्छा समय है, आपको मेहनत तो जरूर लगेगी पर रिजल्ट आएगा। ये हमारा कह रहा है किसकी वजह से, बुध की वजह से। अब ये बुध तो सप्तमेश भी है, ये तो शादी विवाह को भी दिखाते हैं, तो हाँ जी रिलेशन में सप्तमेश अपने से अष्टम जा रहे हैं, सप्तम भाव से थोड़ा उतार चढ़ाव रहेगा स्पाउस की लाइफ में, पति पत्नी की लाइफ में, जीवन साथी जीवन संगनी की लाइफ में। तो आपको उनका साथ देना है, उनको समझना है, ना कि मंगल की वजह से। जैसे होता है ना कि जब साथ की ज़रूरत होती है, अगर उस समय ही आप साथ ना दो तो बड़ा दिक्कत हो जाती है। कभी कभी हम लोग सोचते हैं कि भाई पहले तो किया है, पर हर समय एक नाजुक समय होता है, तो इस समय आपको अपने स्पाउस का, आपके पति पत्नी को समझना है, उनका साथ देना है, तो फिर आपका रिश्ता अच्छा रहेगा। इसके बाद देखिए बुध के लिए गणेश जी की पूजा, किन्नरों की सेवा, किन्नरों की कोई हेल्प, हरी घास पे चलना, पक्षियों को दाना वगैरह डालना, बुद्धि का, वाणी का बहुत अच्छी तरह से इस्तेमाल करना, अच्छी तरह से मतलब सही इस्तेमाल करना, सही के लिए इस्तेमाल करना, अपनों के लिए, अपने लिए और समाज के लिए, कहीं ना कहीं आप उसका पार्ट हो। जितना आप उनकी अच्छाई के लिए प्रयास करोगे, कर्म करोगे, ऑटोमेटिकली आपके पास वो लौट के आएगा ही आएगा, आज नहीं तो कल, इधर से नहीं तो उधर से। कर्म की जो गति है वो इतनी महीन है कि कहीं ना कहीं से निकल ही आती है। जैसे रावण जैसे नहीं रोक पाए उसको, जिन्होंने ये जो नौ ग्रह होते हैं उनको भी कंट्रोल में कर लिया, पर जब गुलिक और शनि की साढ़े साती आई तो गलती रावण से ही हो गई। तो कहीं ना कहीं आप कहिए कि समय की गति से कोई नहीं बच सकता। आप कितने भी उपाय कर लो, आप कितने भी आ, मंत्र पढ़ लो, हाँ अगर आप श्रद्धा से, भक्ति से कंट्रोल करने की कोशिश करें तो पॉसिबिलिटी है, बस वो भी प्रभु की इच्छा पर है। इसके बाद देखिए शनि की दृष्टियां देख लेते हैं। दसम का स्वामी, वो द्वितीय भाव का स्वामी द्वितीय भाव में है तो धन तो आएगा, पर शनि है तो शन है, शन है, और हार्डवर्क, मेहनत, डिसिप्लिन, ये सब, दूसरों का सम्मान करना, बड़ों का सम्मान करना, वृद्धों का सम्मान करना, अपने से गरीब, नौकर, इस तरह के लोग हुए, जानवर जो आपके कुत्ता बिल्ली, उनके प्रति भी सही ख्याल रखना उनका, तो आपका सेवा भाव आपके अंदर होना, तब शनि यहाँ पर अच्छा रिजल्ट देंगे, वो भी मेहनत के साथ। यहाँ बैठ के शनि की दृष्टि चौथे भाव पर पड़ रही है। चौथा भाव आपका प्रेम का है, मन की शुद्धता का है, पवित्रता का है, सुख का है, और ऐसे पर शनि की दृष्टि थोड़ा रूखी रूखी सी है, तो वो थोड़ा सा फैमिली इशू को थोड़ा बढ़ा ही रहा है। उस हिसाब से माता के स्वास्थ्य का ध्यान कर रख रखना चाहिए और घर से दूर जाने का योग यहाँ पर बनाता है। एक तो शनि की दृष्टि, ऊपर से चतुर्थ का अपने से बारहवें भाव में जाना और ट्वेल्थ के स्वामी का लग्न में आना। अगर आपकी जन्मपत्री में भी विदेश जाने का, बाहर जाने का योग है, माता मातृभूमि से दूर जाने का योग है, तो वो थोड़ा कहीं ना कहीं गोचर में अवश्य रहा है। शनि की सातवीं दृष्टि आपके अष्टम भाव पर पड़ेगी, ये अष्टम भाव है आपका, और शनि की दसवीं दृष्टि आपकी सात आठ नौ दस एकादश भाव पर है। तो देखिए अष्टम भाव पर पड़ेगी तो सास ससुर के साथ, इन लॉस के साथ उनकी तबीयत भी नासाज रह सकती है, उनसे दिक्कत हो सकती है, उनको दिक्कत हो सकती है, उनकी वजह से दिक्कत हो सकती है। कभी कभी जरूरी नहीं है कि आपकी अगर मैलेफिक दृष्टि है माता के भाव पर या पत्नी के भाव पर तो पत्नी को प्रॉब्लम हो या पत्नी ही ना, कभी कभी ऐसा हो सकता है पत्नी भी बहुत अच्छी हो, इन लॉज भी बहुत अच्छे हो और उनको भी प्रॉब्लम ना हो, पर उनकी वजह से प्रॉब्लम आ जाए।
इस तरह से। तो हमेशा जरूरी नहीं कि उनसे लड़ाई होगी, वो किसी दिक्कत में आ जाए थोड़ा बहुत तो आपको उनकी हेल्प करनी पड़ जाए और एक तरह का कुछ उतार चढ़ाव सा आ जाए, अप्रिय जो आप नहीं चाहते थे कुछ ऐसा आ जाए, इस तरह का। शनि की जो दसवीं दृष्टि है वो लाभ भाव पर है। लाभ जो होगा वो थोड़ा रुका रुका सा रहेगा। देखिए साढ़े साती तो चल ही रही है, तो लाभ थोड़ा रुका रुका सा रहेगा, एफर्ट थोड़े ज़्यादा रहेंगे। धन की जो स्थिति है वो बनी रहेगी, धन लॉस करने का तो योग नहीं बनता है, ये अपने आप में अच्छी बात है। धन का स्वामी धन में है, मेहनत से आपको धन आएगा और नेटवर्किंग से बिजनेस के थ्रू भी आएगा, पर बिजनेस से थोड़ा उतार चढ़ाव के थ्रू आएगा, ये यहाँ पे दिखा रहा है। इसके बाद देखिए गुरु की बातें कर दें, लग्नेश तृतीय भाव, तृतीय भाव क्या, यात्राएं, भागदौड़, मेहनत, अपने लक्ष्य के प्रति सतत प्रयास, ये सब चीजें आपके भाग्य को बढ़ाने वाली रहेंगी। थोड़ा सा उतार चढ़ाव ये रहेगा। गुरु कहीं ना कहीं मंगल शुक्र की जो दृष्टि आ रही है सप्तम पर, जो कि मैरिज लाइफ में थोड़ा उतार चढ़ाव, प्रेम के जीवन में थोड़ा उतार चढ़ाव, मिसअंडरस्टैंडिंग, क्लैशेस को दिखा रही है, उसको थोड़ा कम कर रहे हैं। अगर गुरु कुंडली में शुभ है तो थोड़ा ठीक रहेगा। गुरु की और शक्ति बढ़ाने के लिए गुरु मंत्र का जाप करें, ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः। गुरुवार के दिन मंदिर में जाकर कोई हेल्प करें, आप खुद ही साफ सफाई में हेल्प करें तो सबसे बेस्ट है, नहीं तो किसी भी तरह से आप हेल्प कर सकते हैं, आप धन दे के हेल्प कर सकते हैं, और आप सिंपली मंदिर में जाके बैठ के थोड़ा सा ईश्वर के प्रति थैंकफुल होके, ईश्वर ने जो आपको दिया है उसके प्रति थैंकफुल होना बहुत ज़रूरी है। देखिए हर एक मोमेंट जो है वो अपने आप में फ्रेश है, नया है। जैसे कि सत्य हमेशा नूतन होता है, नवीन होता है। उसको आप पुरानी यादों से या फिर आगे की चिंताओं से उसको आप कहिए कि उसके जो आनंद को है आप उसको मिस मत कीजिए, वो लेना ज़रूरी है। पुराना कितना भी आपका बुरा रहा हो, क्योंकि आज जो है वो नया है, वो पुराने से बिल्कुल जुड़ा हुआ नहीं है। तो जो है उसके लिए थैंकफुल हो, और जो आगे कोई गोल है तो उसके लिए एफर्ट करें, उसके लिए प्लानिंग बनाएं, वो सब कुछ करें, पर इस पल में उस ईश्वर के प्रति धन्यवाद और जो कुछ आपके पास है उसके प्रति थैंकफुलनेस जरूर होनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज तो फिर आप कितना भी हो जाए आप थैंकफुल हो ही नहीं पाओगे। हमेशा ये लगता रहेगा कि भाई उतना नहीं हो रहा जितना मैं कर रहा हूँ, उसने भी उतना ही करा पर वो मेरे से आगे निकल गया, वो कभी ख़त्म नहीं होगा। आपको सेलिब्रेट करना भी सीखना होगा आज में ही, अभी में ही, और उसके साथ साथ आगे भी बढ़ते रहना है, क्योंकि लाइफ का नाम ही बढ़ते रहना, चलते रहना है। रुक जाता है तो पानी में बदबू आने लगती है, उसी तरह जीवन भी इसी तरह से है, हमारा मस्तिष्क, हमारा मन भी इसी तरह से है। कुछ नया सीखते रहना बगीचे की तरह, और जो कुछ थॉट्स कुछ ऐसा आता है उसको सुधारते रहना और इसी तरह से उसको खुशबूदार बना के रखना, ये ज़रूरी है।
तो देखिए, ये शनि का भी सारा हो गया हमारा, शनि की सारी दृष्टियां हो गई। गुरु की बात चल रही थी तो गुरु की पांचवी दृष्टि शादी विवाह के लिए बहुत बढ़िया है, रिश्ते आएंगे। कुछ लोग तलाश में थे ना कि भाई रिश्ते आ जाएं, कोई जीवन साथी मिल जाए, तो उसका योग है। हालांकि उतने बहुत अच्छे योग नहीं बन रहे मंगल और शुक्र की वजह से, पर रिश्ते आने का योग जरूर है। अब्रॉड जाने का, विदेश जाने का, पिता की लाइफ में कुछ अच्छा हो सकता है, बढ़िया हो सकता है, खास करके तेरह तारीख के बाद। कारण क्या है कि गुरु की दृष्टि पिता के भाव पर रहेगी और सूर्य जो कि पिता के कारक हैं, आपके कुंडली में नवम भाव के मालिक भी हैं, वो अपने ही भाव को तृतीय भाव से देखेंगे। तो पिता के थ्रू, बॉस के थ्रू, गुरुओं के थ्रू कुछ भाग्यवश चीजें आ सकती हैं। यात्रा आपके लिए भाग्यशाली रहेगी। अब्रॉड आदि जाने का आपका अगर कोई सपना रहा है तो उसके सत्य होने के बहुत सारे अच्छे योग यहाँ पर बने हुए हैं। सूर्य तृतीय भाव में व्यक्ति का पराक्रम भी बढ़ा देते हैं, और जहां पराक्रम है, जहां कर्म है, वहीं भाग्य है। तृतीय भाव जो है भाग्य के भाव के सामने है। पराक्रम पहले है, कर्म पहले है और भाग्य बाद में है। हाँ, कभी-कभी ऐसा लगता है कि वो व्यक्ति भाग्यशाली है कि उसने कभी तो कर्म किया है। फिर दूसरी बात एक और है, हमारी लाइफ में भी कई बार बहुत सारा भाग्य होता है, उसके लिए हम थैंकफुल भी होते हैं, ऐसा नहीं है, पर जो नहीं है उसी पे फोकस रहता है कहीं ना कहीं। जैसे किसी के पास स्कूटर नहीं है, बाय चांस साइकिल ही है, स्कूटर मिल जाए दो चार दिन तो बड़ा लगता है उसको कि हाँ भाई स्कूटर मिल गया। उसके बाद उसकी ऐसी आदत पड़ जाती है कि वो स्कूटर है या नहीं है लगभग बराबर है। फिर बाइक, वो बाइक भी मिल जाए तो भी फिर खुश होता है, कुछ दिन ठीक है, फिर उसके बाद फिर वो गाड़ी, फिर गाड़ी की भी ऐसी आदत पड़ जाती है कि बस वो है या नहीं है कोई मतलब नहीं बनता। तो वो थैंकफुलनेस लाना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज हमेशा कमी ही रहने वाली है, और कमी ही रही तो फिर सब कुछ होके भी नहीं रही, एक तरह से ये होगी ना बात। तो वो सीखना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ सूर्य को और अच्छा करने के लिए क्या करें, सूर्य क्या है, लॉयल्टी को दिखाते हैं, लॉयल होना। सूर्य क्या है, टाइम टेबल को दिखाते हैं, अपने समय पे ही निकलेंगे, आंधी आए, तूफान आए, बादल आए, दिखे ना दिखे, निकलना जरूर है, करना जरूर है। सूर्य क्या है, समता है, मतलब जब उगते हैं तब भी लाल, जब छिपते हैं तब भी लाल। ऐसा नहीं है कि तरक्की मिल रही है तो बहुत फूले नहीं समा रहे हैं और थोड़ा काम बिगड़ रहा है, कुछ हो रहा है तो फिर एकदम मरे जा रहे हैं। तो सूर्य सिखाता है कि कुछ भी होता रहे आपको समान रहना है, समता जितना हो सके कोशिश करनी है, क्योंकि संसार में ये आना जाना उतार चढ़ाव लगा रहता है। सूर्य चंद्र तारे जो आपको दिखते हैं इतने विशाल, उनका भी आना जाना लगता रहता है, उनका भी अतन पतन होना है, तो सभी के साथ होना है, आप ही के साथ नहीं। तो इसमें कोई नई बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है, ये प्रकृति का नियम है। और आप तो सारे ब्रह्मांड में हो, अहम ब्रह्मास्मि, मैं ब्रह्मा हूं, मतलब मैं इस पूरी पृथ्वी का पार्ट हूं, ना कि मैं अलग हूं और मैं ब्रह्मा हूं, ऐसा नहीं है, ईगोइस्टिक स्टेटमेंट नहीं है। ये आपको पूरे ब्रह्मांड से जोड़ देता है कि आप अगर नहीं भी रहोगे आप तो तब भी रहोगे। जैसे कृष्णा बोलते हैं ना, ऐसा कोई समय ही नहीं था कि जब तू नहीं था या मैं नहीं था।
और तो और जब ये प्रकृति अव्यक्त होती है तब भी तू और मैं रहते हैं, मतलब ब्रह्मांड रहता है। चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम सबसे जोड़ने को सिखाता है ये स्टेटमेंट अहम ब्रह्मास्मि। और लोग कभी कभी इससे ईगोस्टिक हो जाते हैं, औरों से अलग हो जाते हैं, गलत फहमी हो जाती है, मिसअंडरस्टूड कर जाते हैं। तो उस चीज़ को समझने की आवश्यकता है। गुरु को और अच्छा करने के लिए अपने गुरुओं का आदर करें, माता पिता का सम्मान करें। गुरु के मंत्रों का जाप आपको नॉर्मली करते रहना चाहिए, क्योंकि गुरु आपके लग्नेश हैं और लग्नेश के मंत्र हमेशा शुभ होते हैं। प्रभु को येलो कलर के फ्लावर चढ़ाना, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का पाठ करना, एक बहुत सारी आपकी बहुत अच्छी रेमेडीज हैं। केसर का तिलक लगाना आपके लिए बहुत बढ़िया है। इसी के साथ साथ चूंकि मंगल इतने अच्छे नहीं चल रहे इस महीना, तो हनुमान जी की पूजा करना ये भी बहुत बढ़िया रहेगा। सुंदरकांड का पाठ करना बहुत बढ़िया रहेगा। कभी समय मिले तो रामायण भी देख सकते हैं या पढ़ सकते हैं, बहुत बढ़िया रहेगा। इसके बाद देखिए हम आ जाते हैं, आ, शुक्र की बात कर ली हमने, मंगल की बात कर ली, शनि की बात करी, बुध की बात की है पर उतने डिटेल में नहीं की है। इसको हम एक बार फिर से देख लेते हैं। बुध दसम के मालिक हैं, अपने से पंचम जा रहे हैं, मतलब पद प्रतिष्ठा सम्मान में वृद्धि होने वाली है, खास करके लोग जॉब वगैरह में है उसमें। और सप्तम का मालिक बिजनेस पार्टनरशिप में थोड़ा उतार चढ़ाव के साथ ही सही धन आपका आता रहेगा। राहु केतु की बिल्कुल बात नहीं हुई। राहु छठे भाव में है, विदेश ले जा सकते हैं, बाहर ले जा सकते हैं। राहु यहाँ से आपकी पद प्रतिष्ठा सम्मान को भी बढ़ाने वाले हैं, पर थोड़ा मिसअंडरस्टैंड कर सकते हैं रिश्तों में, उसका ध्यान रखना है, शक से दूर रहना है। राहु ना धुआं है जो दिखता नहीं है, शक है ना, होता भी है होता भी नहीं है। शक को आप कभी देख नहीं सकते। कभी देखा शक कहाँ रहता है? कहीं नहीं रहता, होता है पर नहीं भी होता। तो राहु ऐसी चीजें करता है। कभी कभी तो देखा हुआ भी झूठ हो जाता है, सुना हुआ भी झूठ हो जाता है। जैसे किसी व्यक्ति ने कहा अगर ऐसा होगा तो मैं ये करूंगा, होगा कि आप सुन लोगे सिर्फ मैं ये करूंगा या ये करूंगी, अगर तो आपने सुना ही नहीं, उसके बिना ये निराधार की बात है कि वो व्यक्ति कह क्या रहा है। तो इसी तरह से बातों में आ, देखे हुए पे भरोसा नहीं करना है जब तक उसको पूरी तरह चेक नहीं कर दिया जाए, क्योंकि राहु कभी-कभी यहाँ पर शक के बेस पे रिश्तों में दूरी दरार ला सकते हैं। बाकी राहु यहाँ पे ठीक है आपका, विदेश ले जाएंगे, बाहर ले जाएंगे, हाँ थोड़ा खर्चा बढ़ा के रखते हैं, शत्रुओं को परास्त करते हैं, कंपटीशन आदि में आपकी विजय दिलाते हैं। उस मामले में राहु बहुत बढ़िया है। राहु को अच्छा करने के लिए माँ दुर्गा की पूजा करें, भगवान शिव की पूजा करें। राहु के लिए बिल्लियों को खाना वगैरह खिलाना बहुत अच्छा रहता है। ऐसे कुत्तों के लिए केतु का, कुत्तों को खाना खिलाना केतु के लिए अच्छा रहता है। राहु के लिए चितकबरे रंग का दान बहुत बढ़िया है, तो वो आप कर सकते हैं। और केतु के लिए झंडा ध्वज का दान बहुत अच्छा है मंदिर आदि में। तो केतु पर आ जाते हैं। केतु बारहवें भाव में मोक्ष के स्वामी मोक्ष में बैठे हैं, स्पिरिचुअलिटी अध्यात्म में बहुत हैं। से आ, केतु कहते हैं कि मत बना ये रेत के महल, राहु कहता है बना।
ये रेत के महल। दोनों एक ही बात कह रहे हैं वास्तव में। राहु कह रहा है बना ये रेत के महल, मतलब चूंकि रेत के महल है, बनाएगा टूट जाएंगे, इन द एंड समझ में आएगा कि कहीं कुछ ऐसा इतना सीरियस नहीं है, सारे महल रेत के ही हैं। केतु कहता है यार रेत के हैं, बना क्यों रहा है? इन द एंड रिजल्ट एक ही है, दोनों मोक्ष की तरफ ले जाना चाहते हैं, पर केतु डायरेक्ट एंट्री मारते हैं। कभी कभी संन्यास लोग ले लेते हैं, स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म, आश्रम, इन सब में बड़ा मजा आने लगता है, वो केतु होते हैं। अगर केतु की दशा है, ऐसा हो रहा है तो नॉर्मल बात है, कोई बात नहीं है। पर इसमें ध्यान क्या रखना है, आपको अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी भी निभानी है और थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म, गणेश जी की पूजा, मत्स्य अवतार के दर्शन, मछली आदि को कुछ खिलाना, केतु आदि के लिए कुछ दान करना, नाना नानी का खास ख्याल रखना, खास ख्याल रखना, वृद्धों का भी ख्याल रख सकते हैं, क्योंकि राहु केतु कहीं ना कहीं हमारे पूर्वजों से भी जुड़े हैं। इसलिए गीता के सप्तम अध्याय का पाठ दोनों के लिए, राहु केतु के लिए अच्छा है। और मैं तो कहूंगा दूसरा, सातवां और दसम तीनों अध्याय बहुत ही खूबसूरत है, उनको पढ़िए, जीवन में उतारिए, आपको अवश्य लाभ होगा। तो ये हो गया हमारा केतु के लिए संकष्टी का व्रत बहुत अच्छा रहता है, जो कि संकष्टी आपकी इस महीने जो है 20 तारीख को पड़ेगी। किसी की केतु की दिक्कत चल रही है तो आप कर सकते हैं। अब आ जाते हैं इसके बाद ना इस महीने के त्योहारों पर। एक ही तारीख को अमावस्या है, पहले ही तारीख को तो दान का दिन है, पितरों को याद करने का दिन है, गीता को सुनने पढ़ने का दिन है, घर की साफ सफाई का दिन है, मंत्र आदि व्रत आदि के लिए बहुत अच्छा दिन है। इसके बाद 5 तारीख को बसंत पंचमी है, माँ सरस्वती की पूजा है, ज्ञान की, विज्ञान की, कला की, म्यूजिक की, संगीत की देवी माँ सरस्वती बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप जान के कुछ लोगों को आश्चर्य होगा कि माँ सरस्वती को राहु से भी जोड़ते हैं, तो Rahu is not bad planet at all, सब कुछ बुरा नहीं है। राहु में बहुत क्रिएटिविटी है। जिनका राहु खराब हो उनको माँ सरस्वती की पूजा करनी चाहिए, क्योंकि वो ज्ञान की तरफ ले जाते हैं, विद्या की तरफ ले जाते हैं, म्यूजिक की तरफ ले जाते हैं, और आपका राहु धीरे धीरे ठीक रिजल्ट देने लगता है। माँ दुर्गा की पूजा तो है ही, पर माँ सरस्वती भी राहु से जुड़ी है। ओम एम महासरस्वते नमः, बहुत खूबसूरत और बहुत ही स्ट्रांग मंत्र है। इसके बाद देखिए जया एकादशी है, विजया एकादशी है। जया एकादशी आपके 12 तारीख को और विजया एकादशी आपके 17 फरवरी को है, जो भगवान श्री हरि विष्णु के भक्त हैं उनके लिए एकादशी का एक अलग ही महत्व है। इसके बाद देखिए 13 और 18 तारीख को आपका भगवान शिव का प्रदोष व्रत है। चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम, मन बुद्धि अहंकार चित्तानि ना अहम, न मन हूं न बुद्धि हूं न अहंकार हूं न चित्त हूं, तो कौन हूं? चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम, जो आनंद स्वरूप है, जो सबका आधार है, जो दो नहीं है, ये नहीं कहा कि एक है, जो हम कहते हैं ना ईश्वर एक है, वो वास्तव में गिनती थोड़ी ना है कि एक है, दो नहीं है। चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम, मूर्त अमूर्त सब में है, सब कुछ उसके अंदर है, सबके अंदर वो है, वो जो आनंद स्वरूप है, वो शिव है, वही मैं हूं। इसका मतलब मैं मैं नहीं हूं, अहम ब्रह्मास्मि, पूरे ब्रह्मांड में मैं हूं। ऐसा लगता है, ऐसा आभास होता है, जैसे देखा ना आभास होता है शीशे में देख के कभी कभी भ्रम हो जाता है कि वो वहां है, वो वहां नहीं है, यहाँ भी नहीं है, इस तरह का है। इसके बाद देखिए तेरह तारीख को कुंभ संक्रांति है, सूर्य कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। अच्छी राशि है, सूर्य कुंभ राशि में जब प्रवेश करते हैं तो लोग थोड़ा सा दूसरों के बारे में सोचते हैं, फ्रेंड सर्किल बढ़ता है, इस तरह से। हालांकि सूर्य का कुंभ राशि में आना आपके लिए यात्राओं को बढ़ाने वाला है, भाग्य को बढ़ाने वाला है, आपके लिए बहुत शुभ है। और सोलह तारीख को माघ जो महीना है उसकी पूर्णिमा है, पूर्णिमा का व्रत चंद्रमा से जुड़ा हुआ है, भगवान शिव से भी जुड़ा हुआ है। चंद्रमा मतलब उनके सर पे रहते हैं, चंद्रशेखर हैं। तो आप या इस महीने के एक तरह से हमारे सारे व्रत भी हो गए। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और घंटी वाला जो बटन है उसको दबाना मत भूलिएगा। आपका जो सहयोग है वो बहुत महत्वपूर्ण है, उसको इसी तरह से बना के रखिएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक, तो प्लीज़ लाइक, प्लीज़ फॉलो। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, सभी का ख्याल रखें। नमस्कार।